हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू एजूकेशन चैनल फ्रेंट्स आज जो हम नोटिफिकेशन डिसकस करने जा रहे हैं और यह नोटिफिकेशन जो है रिलीज किया गया है उत्राखर्ण सबॉर्णेट सर्विस स्लेक्शन कमिशन के द्वारा और इसमें प्रोफाइल है चीफ कॉंस स्टेवल की अच्छी खासी वेकिंसी है हम इसमें देखेंगे फ्रेंट्स एग्जामेशन पैटर्न अप्लिकेशन फी सैलरी स्ट्रक्चर जो कि यहां पर मेंसेंड है स्लेबस और फिजिकल स्टेंडर्ड टेस्ट होगा और फिजिकल एफिसेंसी टेस्ट यह दोनों हम कवर कर सकते हैं वैसे में वीडियो के लास्ट में जो है इसी स्क्रीन पे प्लेलिस्ट आड़ कर दूँगा उसमें सबसे डाउन जाएंगे तो आपको मिल जाएगा तो वहां भी आप अप्लाइ कर सकते हैं तो आज हम इसमें डिस्कस करते हैं फ्रेंट्स कल मैंने एसाई का जो ह अब डिक्रूटमेंट के बारे में डिसकस किया है कल मैंने वीडियो अप्लोट किया है उसमें आप जाएं और उसमें भी अप्लाइ कर सकते हैं ग्रेजिट होलर के लिए वैकन्सी है अच्छी खासी वैकन्सी है एसाई फायर ओफिशर अलं गुल्मन नायक के लिए उसमें निकली हुई है तो आज हम डिसकस करते हैं इसके बारे में इस नोडिफिकेशन के बारे में साल्डी देखिए 25,500 यह स्टार्टिंग साल्डी है बट इन हैंड आपको 30 के आस पास स्टार्टिंग मिलेगा डिसकस करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा अगर आप यह आपको कुछ दिन और वेट करना पड़ेगा दो चार दिन और और उसके बाद फिर जो है आप फॉर्म फिल कर सकते हैं अगर कोरोना एक्स्प्लोड जादा नहीं हुआ तो फिर जुलाई में ही आपका पेपर रिक्रूट्मेंट प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा तो अब इ अगर कोई डाउट होता है तो यू कन कॉंटेक्ट ओन दिस इमेल आईडी आइदर यू कन कॉल और वाट्सप इससे बहतर होगा आप डिरेक्ट मुझे कॉमेंट कीजिए मैं आपको रिस्पॉंस करूंगा टेलिग्राम पे भी वाट्सप पे भी या फिर आप फेस्बूक इंस्टा जहां पे भी है यूट्यूब पे डिरेक्ली कर दिजिए तो मैं आपको रिस्पॉंस कर दूंगा यहां पे देखिए मुख्य आरक्षी जो है पुलिस दूर संचार मतलब कम्निकेशन डिपार्टमेंट में यह वैकंसी निकली है जहांकि 272 वैकंसी है जेनरल के ल बीचा अनसुचित जाती के लिए 40 तो यह नमबर वैकंसी है 272 ठीक है अब नेक्स देखते हैं इसमें इलिजिबिलेटी करेटरिया सैली स्टक्चर अन लॉट्स अप अधर्स तिंग यहां पे देखिए 25,500 लेकि 80,100 तक सैली स्टक्चर है जो एलांसेस मिलेंगे लेवल सि बाइस दिया गया है और इसमें फ्रेंड्स यहां पे देखिए आप जो है मुख्या इसमें 12th होल्डर जो भी कंडिडेट हैं जो फिजिक्स केमेस्ट्री और गनित से पास किये हैं इंग्लिस भी सब्जेक्ट कंपलसरी रखा गया है फिजिक्स गनित इंग्लिस यह रखा गया है 12th में तो मैठ के कंडिडेट उसके बाद यहां पे देखिए अथुआ करके दिया है विश्यों उत्तरा खंड के इसी मानता प्राफ संस्थाओं से तो मतलब उत्तरा खंड जिसे जिनोंने 12th पास किया है तो वह अपलाई कर सकते हैं या फिर आपने डिप्लोमा किया है अलेक्ट्रीकल अलेक्ट्रोनिक्स इंजिनियरिंग से कंप्टर साइंस से इंफर्मिशन टेक्नोलोजी से डिप्लोमा किया है उत्तरा खंड मानता प्राफ सिक्षन संस्थान से तो आप अपलाई कर सकते हैं यहां पे फ्रेंस इलिमिनेशन हो जाता है ऐसे कंडिडेट ज हम आपि नीचे जाएं चाहिए त seiner कर निफैमिक बहुत सारीवी कि अप खिंज कर सकते हैं जो अधरवाइस आप यहीं से इसक्रिप कर सकते हैं यहां यहांतली लास्ट जा के प्ले लिस्ट पर जा सकते हैं अब देखिए फिजिकलि के स्टेंडर्र जो है फ्रेंस यहां पर अत्यन्त पिछरावर्ग अनुफची जाती के लिए और 152 cm महिलाओं के लिए अनुफची जाती के लिए 155.5 cm और महिलाओं के लिए 147 cm और पडवती छेत्र के अभ्यरती के लिए 107 cm height and 147 cm for female तो यह है physical standard, physical efficiency की बात करें weight 45 kg minimum female के लिए है और इसमें जो है जो है chest का 78.8 cm से लेके 83.8 cm and 76.3 cm से 81.8 cm